Jantar Mantar पर सब धरना दे रहे पहलवानों ने अपने मेडल वापस करने का ऐलान कर दिया है। बीती रात जो कुछ भी हुआ उसने अब इस चिंगारी को और भी भड़का दिया है। पुलिस की मारपीट में कई पहलवान घायल हो गए, जिसके बाद यह मुद्दा और भी गर्मा चुका है। देखिए रिपोर्ट।
लगातार तीसरा गोल्ड मेडल कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत की चैंपियन विनेश फोगाट को मिला है।
ये धाकड़ मुस्कान आज बेबसी के आंसू बहाने को मजबूर है। इसका कसूर बस इतना है कि ये हक की लड़ाई में अपनी आवाज बुलंद कर रही हैं। लेकिन क्या लोकतंत्र में आवाज उठाना इतना कठिन हो गया है कि शांतिपूर्वक धरना दे रहे पहलवानों को पुलिस की मारपीट का सामना करना पड़ रहा है? इन पहलवानों ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि देश के लिए मेडल लाने वाले इन खिलाड़ियों को इस तरह की ज्यादती का सामना करना पड़ेगा, जब उनकी न्याय की आवाज पुलिस के लाठियों द्वारा दबाने की कोशिश की जाएगी। क्योंकि बीती रात Jantar Mantar पर कुछ ऐसा हुआ, उसने पूरे देश का सिर शर्म से झुका दिया है। धरना दे रहे पहलवानों और पुलिसकर्मियों के बीच हाथापाई ने एक बार फिर से सोचने को मजबूर कर दिया है कि क्या लोकतंत्र में आवाज उठाना गुनाह है।
ये दिन देखने के लिए मेडल लेके आए थे देश के लिए, यही दिन देखने के लिए लेके आए थे।
रोना नहीं।
मैं पूछ रही हूँ, सबसे पूछ रही हूँ, वो ब्रजभूषण जो इतने कांड कर रहा है, वो घर में मत जैसे सो रहा है बेड पे, हम एक वो तख्ते के वो जो काट के बढ़ रहे हैं, जो भी बढ़ रहे हैं, वो हम लेके आ रहे हैं सोने के लिए, उसमें भी इनको वक्त सो जाओ मर जाओ, मारना ही है तो वैसे ही मार दो, मारने के लिए तैयार है। इतनी इतनी इज्जत गिराओगे क्या? हम अपनी मान सम्मान की लड़ाई लड़ रहे हैं और वो फिर धक्के मार रहा है चेस्ट पे लड़कियों कैसे, वो पुलिस वाला धर्मेंद्र जो भी है। इसी दिन देखने के लिए मेडल लेके आना, तो मैं मैं चाहूंगी कि देश का कोई खिलाड़ी मेडल ही ना लेके आए कभी। इतनी दुर्दशा कर रखी है हमारे यहाँ पे, रोटी भी नहीं खाई अभी तक किसी ने।
दरअसल बीती रात बारिश के चलते धरना दे रहे पहलवानों के गद्दे गीले हो गए थे, जिसके बाद फोल्डिंग बेड लाए जा रहे थे। इस बीच पुलिस ने उनको ऐसा करने से मना कर दिया, जिसके बाद नौबत मारपीट तक पहुंच गई। पहलवानों का आरोप है कि पुलिस वालों पर महिला पहलवानों के साथ न केवल बदसलूकी की, बल्कि उनके साथ मारपीट भी की, जिसमें कई पहलवान घायल हो गए। जिसके बाद दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष स्वाति मालीवाल पहलवानों को समर्थन देने Jantar Mantar पहुंची, जहां पुलिस ने उनको भी हिरासत में ले लिया।
Now we have an anticipation that the peace will be broken. अब आ जाइए।
So peace will Madam, please don't touch me.
आ जाइए, आ जाइए, आ जाइए।
हाथ हाथ मत लगाइए ना आप, ये अपनी ड्यूटी करिए, आप अपनी ड्यूटी कर रहे हो।
Don't touch me. Don't touch me. Please do not touch me.
Side side होइए।
I am the Delhi Commissioner for
Please, no, you can not meet. Madam,
How dare you?
ma'am please come.
What do you mean by?
No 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 no, आप मिसबिहेव नहीं कर सकते हमारे स्टाफ के साथ।
What is this behavior?
आप जाइए मैडम, उधर से पीछे जाइए ना, आप गमले बन के खड़ी हुई है, लेके चलिए आराम से मैडम।
इससे पहले भारतीय ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष पी टी उषा भी Jantar Mantar पर पहलवानों से बात करने पहुंची थी, लेकिन उनका कहना था कि पहलवानों को धरना देने से पहले ओलंपिक स्तर पर गठित कमेटी में अपनी बात रखनी चाहिए थी। हालांकि उन्होंने पहलवानों के साथ खड़े होने की बात कही है, लेकिन पहलवानों ने साफ कर दिया है कि उनकी लड़ाई सरकार या विपक्ष से नहीं है, बल्कि कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण सिंह से है, जो यौन शोषण के आरोपों में घिरे हैं, जिसे उसके किए की सजा मिलनी ही चाहिए। इसके अलावा खिलाड़ियों ने गृह मंत्री अमित शाह को चिट्ठी लिखकर चार मांगे पूरी करने की अपील की है, जिसमें धरना के लिए टेंट, स्टेज, साउंड सिस्टम मुहैया कराए और आरोपियों पर सख्त कार्रवाई करने की अपील की है। बहरहाल Jantar Mantar पर जो कुछ भी हो रहा है उस पर सियासत होना शुरू हो गई है। खिलाड़ियों को राजनीतिक दलों का समर्थन तो मिल रहा है, लेकिन अब उनके धरने पर राजनीति से प्रेरित होने के आरोप लगने लगे हैं। लेकिन इस पर अब तक सरकार के बड़े नेताओं की प्रतिक्रिया नहीं आई है, क्योंकि अगर इस मुद्दे पर जल्द सुलझाया नहीं गया तो वो दिन दूर नहीं कि यह किसी बड़े आंदोलन में तब्दील हो जाए, क्योंकि खिलाड़ियों के समर्थन में बड़ी संख्या में लोगों का जुटना शुरू हो गया है। Bureau report, T N P news.